हेलो नमस्ते गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel G B T G K by trick 99 YouTube channel में आप सभी का पुनः स्वागत है। चलिए SSC gd के लिए कैप्सूल बैच स्टार्ट हो चुके हैं। आज हम देखेंगे लाभ और हानि के क्वेश्चन बिना समय बिताए। और सबसे पहले देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिख रहा होगा, मोहन किस लाभ और हानि में क्या होता है उसको समझिए। सबसे पहले लाभ यानी कि सीपी, इसमें दो तीन टू फॉर्म यूज़ होगा। सीपी का मतलब होता है कॉस्ट प्राइस। कॉस्ट प्राइस का मतलब ये हुआ क्रय मूल्य, जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, क्रय मूल्य। क्रय मूल्य का मतलब, क्रय मूल्य का मतलब ये हुआ कि जिस मूल्य पर हम कोई चीज़ खरीदते हैं। एसपी का मतलब होता है सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस मतलब बेचने वाला, बिक्री, जिसको हम कहते हैं विक्रय मूल्य। हम लोग क्या कहते हैं, विक्रय मूल्य कहते हैं, ठीक है यार, ये समझिए। तो दो चीज़ हमेशा इसमें याद रखना है। कभी कभी हम सीपी लिख देंगे, कहीं कहीं एसपी लिखेंगे, तो याद रखना है कि सीपी मतलब होता है क्रय मूल्य, एसपी मतलब जिस सेलिंग प्राइस यानी कि विक्रय मूल्य। ये सब आपको याद आनी चाहिए। लाभ कब होगा, अब सबसे पहले बात हमको ये देखना है, मान लीजिए कोई चीज़ हम खरीदा, किसी सीपी कितना है, दस रुपये, दस रुपये में ख़रीदा और सीपी दस रुपये है। सॉरी गाइस, ये देखिए, कोई चीज़ मैंने दस रुपये में ख़रीदा, ठीक है, और उसको पंद्रह रुपये में बेच दिया, यानी कि जितना मैं ख़रीदा और उससे अधिक में बेचा, यानी प्लस में बेच दिया। कितने रुपये, प्लस पाँच रुपये। यहाँ पाँच नहीं देखना है, यहाँ देखना है कि इससे अधिक में बेचा, यानी कि जहाँ पे अधिक होगा तो यहाँ पे वहाँ पे लाभ होगा, तो वहाँ पे क्या होगा, हमको लाभ होगा। याद रखना है ये चीज़, यानी सीपी कम है, याद रखिए सीपी और एसपी, सीपी कम रहेगा और एसपी इससे ज़्यादा रहेगा, ज़्यादा रहेगा तो हमेशा लाभ होगा। क्या होगा, लाभ होगा। यदि ये ज़्यादा रहेगा और ये कम रहेगा तो हानि होगा। याद रखना इस, ये पॉइंट। देखिए मैंने स्टार्टिंग वीडियो में पहले एक दो वीडियो में आपको इजी से बता दूंगा, ताकि आप यदि कभी मैथ्स पढ़े भी ना हो तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। गारंटी देता हूँ कि एकदम पूरा एग्जाम में फाड़ के हो गया, ठीक है। तो ये हुआ सी पी एस पी। अब मान लीजिए दस, इसमें कुछ क्वेश्चन ऐसे रहते हैं, अब इसमें परसेंटेज में ही पूछा जाता है। मान लीजिए किसी वस्तु का कीमत है दस रुपया और उसको पंद्रह रुपये या बीस रुपये में, मान लीजिए बीस रुपये में बेच दिया, तो profit कितना होगा। profit मतलब लाभ होता है, लाभ कितना होगा, तो लाभ देखेंगे जो एस पी है, जितना मैं बेचा और जितना मैं खरीदा, दोनों को इसमें से सेलिंग प्राइस में से इसको घटा देंगे, यानी बीस में से दस को माइनस करेंगे, कितना बचेगा, बीस में से दस को माइनस कर दिए। यहाँ पे छोटा डिजिट है इसीलिए कोई दिक्कत वैसे भी कर सकते हो, जहाँ बड़ा डिजिट होगा उसके लिए प्रोसेस बता रहा हूँ, तो दस बचेगा। तो दस रुपया ये क्या हुआ, profit हुआ। क्या हुआ, profit हो गया दस रुपया। अब परसेंट, ये आप यदि डायरेक्ट profit पूछे तो profit हो गया, profit बता देंगे, लेकिन कभी कभार परसेंटेज पूछता है तो कितना परसेंट लाभ हुआ, तो परसेंट निकालने के लिए एक फार्मूला आपको याद रखनी है। फार्मूला ये होता है, देखिए सबसे पहले प्रोसेस बता देते हैं।
आपका profit कितना हुआ, यानी परसेंट profit परसेंट जो होता है कितने परसेंट लाभ परसेंट बराबर में कितने परसेंट अंतर। या देखिए सबसे पहले अंतर देखिएगा, अंतर profit मतलब अंतर कितने का, यदि एस पी माइनस में सी पी, जब लाभ पूछे तो, तो लाभ पूछेगा तो profit ही होगा, profit होगा तो पहले एस पी आएगा, क्या होगा एस पी, तब ना लाभ होगा, क्योंकि एस पी में से सी पी घटाएंगे। हानि होता है तो पहले सी पी आ जाता है फिर एस पी आता है, ठीक है, याद रखना इसी। अब बट्टे में ये अंतर हो गया। अब बट्टे में सी पी हमेशा कॉस्ट प्राइस होगा, क्या होगा कॉस्ट प्राइस, यानी कि जितन जिस कीमत में हम खरीदे हैं किसी चीज़ को नीचे में क्रय मूल्य होगा, और गुने में एक सौ डालेंगे, ये एक फार्मूला है, याद रखना है। अब चलिए profit परसेंट यदि पूछ दिया जाए तो इक्वल टू कितना था, बीस माइनस में दस, यानी बीस में बेचा था और इस दस में खरीदा था, बट्टे में खरीदा था दस में, यानी सी पी नीचे में गुने में एक सौ। हम इससे भी काट देंगे, दस से दस एक जीरो कट जाएगा, या दस दहन के एक सौ, दस बचेगा यहाँ पे, और बीस में से दस कटेगा तो कितना बचेगा, दस बचेगा। तो दस का मल्टीप्लाई टेन से करेंगे, क्योंकि यहाँ दस बचा और यहाँ भी दस है, तो दस दस एक सौ, यानी कितना परसेंट, यहाँ परसेंट लगा दें, कितना परसेंट हुआ एक सौ परसेंट। एक सौ परसेंट का मतलब जितना था, सौ परसेंट का मतलब कितना हुआ, जितना था उतना ही profit हुआ, यानी दस रुपया था और दस रुपया ही profit हुआ, इसीलिए सौ परसेंट हो गया। यदि पाँच परसेंट, दस सौ परसेंट, यदि पचास परसेंट कहता तो दस का आधा कितना होता है, पाँच होता है, पाँच पचास परसेंट, यानी कि पंद्रह में बेचता। ये हो गया आपका profit का प्रोसेस। हानि का प्रोसेस रहे कि बीस रुपया में खरीदा और दस रुपया में बेच दिया, तो यहाँ पे दस रुपया का हानि हुआ, लेकिन परसेंटेज कितना है, तो परसेंटेज के लिए देखेंगे तो ऊपर में माइनस, मतलब दोनों का अंतर, ऊपर में फार्मूला लिख लीजिए, हानि, यहाँ पे हानि होगा, हानि बराबर में, ठीक है, हानि परसेंटेज लिखना है, तो हानि परसेंट में याद रखिएगा, यहाँ पे हानि परसेंटेज बराबर में, या एक्स को loss, इंग्लिश में loss परसेंटेज लिखेंगे, इक्वल टू होता है सी पी। तो हानि जब होगा तो पहले सी पी आ जाएगा, कॉस्ट प्राइस आ जाएगा, उसके बाद सेलिंग प्राइस आ जाएगा, बट्टे में सी पी हमेशा रहेगा, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे यदि बीस रुपया है, इन दोनों का अंतर बीस में से दस माइनस करेंगे कितना होगा, दस रुपये। यहाँ पे माइनस नहीं लगाना है, दस में से बीस घटाएंगे ऐसे करके माइनस दस आएगा, ये ये नहीं लिखना है। अंतर कुछ भी आए, बड़ा में से छोटा को घटाना है, प्लस माइनस चिन्ह यहाँ पे नहीं लिखना है, ठीक है, क्योंकि हानि यहाँ पे ऑलरेडी हो चुका है, लिखा गया है। हानि का मतलब ये तो माइनस, ठीक है, इसलिए यहाँ पे निगेटिव किसी भी प्रकार का साइन नहीं लिखना है। तो यहाँ पे ऊपर में दस देंगे, खरीदा कितने में था, खरीदा कितने में था, दस रुपये में खरीदा था, मल्टीप्लाई बाई दस, दस से दस कट के बचा सौ, यानी सौ परसेंट का हानि हुआ। बीस रुपये में खरीदा, बीस रुपये में खरीदा और दस रुपये में बेच गया, यानी कि इसका आधा सौ परसेंट इसका क्या हुआ, हानि हुआ। ठीक है गाइस, अब चलिए क्वेश्चन पे लेके चलते हैं।
सॉरी गाइस, एक चीज़ यहाँ पे मिस्टेक था, यहाँ पे बीस रुपया सी पी था, एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे बीस रुपया सी पी था, इसीलिए लिख लीजिएगा, और एस पी था दस रुपया। तो मैंने कहा था जब दोनों का अंतर दस रुपया होगा और नीचे में सी पी लिखना है, यानी सी पी ये है, सी पी कितना है बीस रुपया था, अब मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड करनी है, यानी बीस पंचे एक सौ, दस पंचे पचास, यानी पचास परसेंट यहाँ पे लॉस होगा, ये याद रखना है, ठीक है। सॉरी उसके लिए थोड़ा मिस्टेक हो गया था, मैंने यहाँ पे सी पी एस पी दस लिख दिया था, दिमाग में वो पहले वाला क्वेश्चन ये था, ऑप्शन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के हिसाब से आप देखते हैं। ये रहा सी पी और एस पी का बेसिक, इतना सबको आनी चाहिए। अब क्वेश्चन देखते हैं, देखिएगा। चलिए एक क्वेश्चन ऊपर में आपको दिख रहा होगा, मोहन किसी वस्तु को सौ रुपये में खरीद कर अस्सी रुपये में बेच देता है, उसका हानि प्रतिशत कितना होगा। अब देखिए मोहन है, मैंने बताया कि मोहन है, मोहन किसी वस्तु को सौ रुपया में खरीदा, यानी सीपी कितना है सौ रुपया और एसपी कितना है अस्सी रुपया। एक पहले बेसिक बेसिक क्वेश्चन बता देते हैं आपको, यानी सौ रुपये में खरीदा अस्सी रुपये में बेच दिया तो लॉस पूछ रहा है कि लॉस ऑलरेडी लॉस होगा, हमको पता है हम किसी चीज़ को सौ रुपये में खरीदते हैं और अस्सी रुपये में बेच देंगे तो लॉस होगा, तो यानी कितने का लॉस होगा। तो अंतर देखेंगे कितना है। देखिए बार बार हर चीज़ लिखना नहीं है, दिमाग में कैलकुलेट करने की कोशिश करिए, क्योंकि समय बच को बचाना है एग्जाम में, ठीक है। तो अंतर ये बीस का अंतर है, और सी पी नीचे में लिखिए, सी पी कितना है, सी पी सौ है, नीचे में सौ लिख देंगे और मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड कर दिमाग में कर लेना है। बीस पंचे सौ या डायरेक्ट सौ से सौ कट गया, बीस बजे बीस बजा तो बीस परसेंट का लॉस हुआ। इसका आंसर कितना हो गया बीस परसेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बता दें आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसके नीचे में देखिएगा, चार सौ पचास रुपया की वस्तु को कितने में बेचा जाए कि दस परसेंट का लाभ हो। यानी ये कह रहा है कि कोई वस्तु चार सौ पचास रुपया का है, यानी कि चार सौ वस्तु का कीमत कितना है चार सौ पचास रुपया, ठीक है गाइस। एक फिर से देख लीजिए क्वेश्चन, चार सौ पचास रुपया की वस्तु कितने में बेचेगी दस परसेंट के लाभ हो। यानी आपको करना क्या है वो देखिए, कोई वस्तु चार यानी कि सी पी, सी पी कितना है चार सौ पचास रुपये का है। अब एस पी हमको मालूम नहीं है, मतलब कितने में बेचेंगे लेकिन मालूम नहीं, लेकिन ये बोल दिया है कि प्रॉफिट आपका कितना होगा दस परसेंट का होगा, यानी दस परसेंट का लाभ होगा। तो हमको ये देखना है जब चार सौ पचास रुपया का वस्तु है उस पर दस परसेंट का लाभ है, तो उसका एक फार्मूला बताते हैं, सिंपल सा, आराम से देखिएगा। एक्स वैक्स नहीं मानना है, हमारे क्लास में इसी समय से याद रखिए, एक्स मान के बनाइएगा तो फिर आप बाहर रहिए, दूसरे क्लास देखिए, एक्स मान के नहीं बनाना है। हम इतना शॉर्ट ट्रिक इतना ईजी से बता देंगे कि आपको मतलब कुछ किसी दूसरे तरीका से सीखने का जरूरत ही नहीं पड़ेगा। तो सबसे पहले देखना है दस परसेंट, तो सी पी जब दिया हुआ है चार सौ पचास रुपये में खरीदने पर, बेचने पर नहीं ना कहना है, देखिए क्वेश्चन को बढ़िया से पढ़ लीजिए, क्योंकि यहाँ पे खरीदने और बेचने की कितने में बेचा जाए, ये चार सौ बेचा जाए यानी बेचने की बात ही कर रहा है, यानी कि ये इसका मतलब ये हुआ कि ये कॉस्ट प्राइस है, यानी सी पी बेचने की बात कर रहा है, इसका मतलब एस पी मालूम नहीं है। तो सी पी चार सौ पचास इस पर दस परसेंट का प्रॉफिट हो, तो चार जब डायरेक्टली दिया जाए तो कुछ नहीं करना है, profit जब भी दिया जाए तो ये जो सौ रहता है कितने परसेंट, ये सौ सब में फिक्स रहेगा। माइंड में कैलकुलेट करनी है इस चीज़ को, माइंड में कैलकुलेट करने रखे हमेशा ये यहाँ पे सौ रहेगा। अब कितने परसेंट बोला, दस परसेंट, तो सौ में दस जोड़ेंगे एक सौ दस, तो डायरेक्टली यहाँ पे लिख देना है एक सौ दस, एक सौ प्लस दस नहीं लिखना है, डायरेक्टली हम लिख देते हैं एक सौ दस। एक सौ दस अब बट्टा में एक सौ सब ऑलरेडी फिक्स रहेगा। अब काटिए एक जीरो से एक जीरो यहाँ कट गया, एक जीरो से एक जीरो यहाँ कट गया, ग्यारह बचा, ग्यारह को पैंतालीस से मल्टीप्लाई करेंगे। उसका भी शॉर्ट ट्रिक है, किसी भी संख्या को ग्यारह से गुना करना है तो उसी संख्या को एक अंक छोड़ के नीचे लिख दीजिए, पाँच जोड़ दीजिए, पाँच चार नौ हो गया, ये चार, यानी चार सौ पंचानवे रुपया में यदि बेचेगा तो दस परसेंट का इसका लाभ हो जाएगा। ठीक है गाइस, चार सौ इस वीडियो को यदि दिक्कत हो तो फिर से पीछे बैक करिएगा, बैक करके देख लेना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं इस पर। अब इस क्वेश्चन को देखिए, राम एक गाय को चार हज़ार रुपया में खरीद कर बीस परसेंट की हानि पर बेच देता है, यानी सीपी कितना है, खरीदा, खरीदा का मतलब सीपी है, सीपी कितना है चार हज़ार रुपया। अब बीस परसेंट की हानि पर, हानि मतलब क्या हुआ, बीस परसेंट की हानि पर बेच देता है, तो राम का बिक्री मूल्य बता पे, यानी बिक्री मूल्य पूछ रहा है, एसपी पूछ रहा है, तो हमको मालूम है सीपी कितना है, सीपी मालूम है चार हज़ार, यहाँ लिखना नहीं है, दिमाग में कैलकुलेट करनी है। देखिए सीपी हम चार हज़ार लिख लिए, बीस परसेंट profit का मतलब क्या हुआ, देखिए यदि एक सौ हम सबके लिए फिक्स किए हैं, यदि profit बोलेगा तो प्लस बीस इसमें कर देंगे, दिमाग में ही कर लेना है, यदि आ, तब तो एक सौ बीस हो जाएगा फिर, लेकिन यहाँ पे बोला हानि, हानि का मतलब हुआ इसमें सिर्फ सौ में से माइनस करेंगे बीस, तो कितना हो जाएगा अस्सी हो जाएगा, दिमाग में कैलकुलेट कर लेनी है। तो जब अस्सी हो जाएगा तो अस्सी ऊपर नीचे एक सौ फिक्स है, एक दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, अब आठ चौक बत्तीस, यहाँ पे बत्तीस दीजिए, एक जीरो यहाँ पे, एक जीरो यहाँ पे, दो जीरो बैठा दीजिए, यानी कि बत्तीस सौ में बीस परसेंट के हानि पर बेचेगा तो ये बत्तीस सौ में बिक जाएगा। ये दिमाग में ही कैलकुलेट कर लेना। आप कैसे कैलकुलेट कर बना बनाने का एक दूसरा तरीका बताते हैं। देखिए बिना पेन पेपर यूज़ किए, बिना कैलकुलेशन किए कुछ नहीं करना है। हानि है, हानि है, हानि कितने परसेंट है, बीस परसेंट है। एक सौ में बीस गया कितना बचा, अस्सी बचा, आठ को चार से मल्टीप्लाई कर दिया, आठ सौ बत्तीस, अब बत्तीस ऑप्शन देख लीजिए, एक सौ जीरो वैसे ही कट जाता है, दिमाग लगाइए सौ से दो जीरो कट जाएगा, उसके बाद जो दो जीरो बचेगा दो जीरो उतार देंगे। एक मेथड ये हो गया। दूसरा मेथड, मेथड इसको बनाने का एक और तरीका है। तरीका क्या है, चार दूनी आठ है, बनाने का तरीका देखिए, चार दूनी आठ है, या फिर अब आपको एक और तरीका बता देते हैं। देखिए एक सिंपल तरीका बताते हैं। अभी तक मैंने जो प्रोसेस बताया वो एक बेसिक तरीका था, वो भी एक आसान ट्रिक है बिना एक्स माने, लेकिन इससे भी आसान तरीका हम आपको बता देते हैं। देखिए ये एस पी छः सौ दिया है। उससे पहले ये समझिए बीस परसेंट का मतलब क्या होता है, मैंने बता रखा है एक बड्डा पाँच होता है। इस मामले में आपको क्या करना है, इस मामले में जब नीचे में जो रहे वो सी पी होता है और profit बोले तो दोनों को जोड़ देंगे, और यदि loss बोले यानी माइनस ला हानि बोले, हानि बोले तो नीचे में से ऊपर वाले को घटा देंगे, ठीक है, ये करना है। तो यहाँ पे हमें बीस परसेंट लाभ बोला, यानी कि पाँच के चीज़ एक जोड़ देंगे तो छः में बिका, पाँच का चीज़ क्रय मूल्य निकालना तो इसका क्रय मूल्य मान लिए, पाँच का चीज़ कितने में बेचे, छः में बेचा, यही छः बराबर दे दिया कितना, छः सौ, तो छः बराबर छः सौ दे दिया तो एक बराबर में एक सौ हो गया। तो अब पूछता है कि पाँच का वैल्यू कितना होगा फिर, तो एक पंच एक सौ पंचे पाँच सौ, इसका यही आंसर होगा, ठीक है। फिर से देखिए इसको बैक करके, और हम नेक्स्ट जैसे जैसे क्वेश्चन बताएंगे आपको आराम से समझ में आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। अब देखिए ये वाला, सोहन एक टेलीविज़न को तीन हज़ार रुपये में बेचकर पच्चीस परसेंट की हानि उठाता है, टेलीविज़न का क्रय मूल्य क्या है, मतलब सोहन है कितने परसेंट का, आ, ये है पच्चीस परसेंट का, पच्चीस परसेंट का मतलब होता है एक बट्टा चार, ठीक है। अब हानि उठाता है यानी इसको टेलीविज़न को बेच देता है, यानी ये एसपी है, तो क्रय मूल्य पूछ रहा है, सीपी पूछ रहा है, यानी हानि उठाता है तो चार के चीज़ एक एक रुपया माइनस करें, हानि जब हानि हो रहा है इसमें, इसका मतलब माइनस करेंगे, चार की चीज़ कितने में बेचा, तीन ही में बेचा, जब एक घटाएंगे चार में से एक, तीन हुआ, यानी तीन का वैल्यू यहाँ पे तीन हज़ार दे दिया है, कितना दे दिया, तीन हज़ार, काट देंगे एक हज़ार बचेगा, एक का वैल्यू एक हज़ार, तो पूछ रहे क्या, तो और चार का वैल्यू, चार का वैल्यू कितना होगा, एक से मल्टीप्लाई कर देंगे एक हज़ार से, तो चार हज़ार हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। यानी चार हज़ार की चीज़ वो तीन हज़ार में बेच दिया, इसमें पच्चीस परसेंट का loss है। एक मेथड ये हो गया, और दूसरा मेथड इसका जिसे हम बताए थे तीन हज़ार पच्चीस परसेंट loss है, इसका मतलब loss जब होगा और क्रय मूल्य पूछे तो क्रय मूल्य उल्टा पच्चीस परसेंट loss का मतलब पचहत्तर बटा एक सौ हो गया, लेकिन ये किस में है, जब क्रय मूल्य दिया रहे और विक्रय मूल्य पूछे तो, लेकिन यहाँ पे क्रय मूल्य पूछ रहा है तो इसको ऊपर कर देंगे, इसको नीचे कर देंगे, तो एक सौ बटा में पचहत्तर, पच्चीस से काटेंगे चार बार में कटेंगे, पच्चीस सौ के एक सौ पच्चीस तिया पचहत्तर, तीन से काट देंगे एक हज़ार, यानी एक हज़ार बार में कट गया, एक हज़ार को चार से मल्टीप्लाई करके चार हज़ार, सेम आंसर। दोनों प्रोसेस अलग से बता दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम बताते हैं, मोहन किसी वस्तु को एक सौ अस्सी रुपया में बेचकर पच्चीस परसेंट की हानि उठाता है, यदि वो पच्चीस परसेंट लाभ कमाना चाहता है तो उसे कितने रुपये पर मूल्य पर उस वस्तु को बेचना होगा। यानी मोहन मोहन किसी वस्तु को, ऐसे क्वेश्चन को बहुत सारे तरीका से करने हैं, बेच कर, यानी ये एस पी दिया, ये ध्यान रखना, ये बेच दिया, यानी एक सौ अस्सी रुपया का चीज़ था उसमें बेच दिया है, तो वह पच्चीस परसेंट की हानि उठाता है। क्या दिया, पच्चीस परसेंट की हानि है, शायद देख लेते हैं, और पच्चीस परसेंट की हानि उठाता है, यानी हानि जब बोले एस, जब ये एस पी दिया है, इसका मतलब पचहत्तर नीचे में होगा और ऊपर में एक सौ होगा, ठीक है। हानि उठाता है तो ऐसे भी निकाल सकते पहले अभी ये निकाल लेंगे तो सी निकल जाएगा उसके बाद में, लेकिन इस क्वेश्चन में करना क्या है, जब दोनों दो चीज़ दो परसेंट दिया हुआ है तो ऐसे इसको रहने देना है, काटना नहीं अभी। अब कहना है यदि पच्चीस परसेंट लाभ कमाना चाहता है तो लाभ कमाना चाहता है तो लाभ यदि कमाएगा तो इसका मतलब होगा एक सौ पच्चीस ऊपर में लिख देंगे और नीचे में एक सौ, एक सौ से एक सौ मल्टीप्लाई और कट गया, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, यहाँ पे एक सौ पच्चीस, तीन से काटेंगे तीन छः अठारह, छः बस छः को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे छः पंचे तीस, यानी कि तीन सौ, तीन सौ है या हाँ तीन सौ हो गया, यानी वो तीन सौ रुपये में बेचेगा तो उसको पच्चीस परसेंट का लाभ मिल जाएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को बैक से देखिए, नहीं समझ में आए फिर से बोलिए, कमेंट करिएगा कमेंट बॉक्स में, हम आपको फिर से बता देंगे क्वेश्चन को। और नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बिजली के आयरन को, एक बिजली के आयरन को पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचा गया, यदि उसे छः सौ रुपया में बेचा जाता तो बीस परसेंट लाभ होता है, तो उसका बिक्री मूल्य बतावे। देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करना है, एक बिजली के आयरन को पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचा गया, यानी इसको मालूम नहीं हमको इस सीपी कितने में बेचा गया मालूम, मतलब कितने रुपया में बेचा गया हमको मालूम नहीं है, लेकिन पंद्रह परसेंट लाभ हुआ है, ठीक है। यदि उससे छः सौ रुपया में बेचा जाता तो बीस परसेंट का लाभ होता है। मान लीजिए यहाँ पे छः सौ रुपया में बेचा गया तो इसमें कितने परसेंट का लाभ होता है, बीस परसेंट का। पहले अमाउंट और इसको पकड़िए तो बीस परसेंट का लाभ होता है, यानी मतलब लाभ होता है, बेचा गया है, इसका मतलब ऊपर में क्या लिखेंगे, सौ लिखेंगे, नीचे में एक सौ बीस लिखेंगे। अब काट देंगे एक जीरो से एक जीरो, बारह पंचे साठ, जैसे भी काटना हो, यानी कि इसका कीमत कितना था, पाँच सौ रुपया, ठीक है। अब कह रहा है पंद्रह परसेंट का लाभ, एक बिजली के आयरन को पंद्रह परसेंट का लाभ पर बेचा गया, अब इसमें भी पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचा गया, तो एक ये तो सीपी निकल गया हमको, सीपी निकल गया, सीपी जब निकल गया तो जब सीपी मालूम है, अब सीपी में पंद्रह परसेंट लाभ बोले तो वैसे ही पाँच सौ लिख देना है और एक सौ पंद्रह बट्टा में एक सौ, क्योंकि सीपी है दिया हुआ है, ठीक है। तो अब इसको काट दीजिए, जीरो दूसरे कट गया, पंद्रह, एक सौ पंद्रह, इसको पाँच सौ, पाँच सौ पचहत्तर इसका आंसर होगा, क्या होगा, पाँच सौ पचहत्तर इसका आंसर। चलिए नेक्स्ट, ये आ, आज इतना ही रहते हैं, आ, आठ क्वेश्चन हो गया। आ, उसके बाद कल या प्रॉपर वीडियो आएगा जो कि आधा घंटा के आसपास में होगा, जिसमें लगभग तीस क्वेश्चन कंप्लीट करवाया जाएगा रोज़, तीस रोज़ तीस क्वेश्चन मतलब एक चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो कैसा लगा आपका ये वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिए ताकि कंटिन्यू रख सके। और रीजनिंग का आप लोग बोलेगा तभी स्टार्ट करेंगे प्रॉपर वे में, लेकिन कम से कम सौ व्यू आनी चाहिए तब जाकर स्टार्ट करेंगे। तो आपके पास समय कम है, प्लीज़ इस वीडियो को शेयर शेयर करिए दोस्तों के साथ, अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट करिए, जो भी क्वेश्चन डाउट हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। और टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइए ताकि एक पीडीएफ आपको अपलोड वहाँ पे हम रोज़ भेजते हैं, उससे आपको बेनिफिट में ही मिलेगा। चलिए रखते हैं इस वीडियो को यहीं तक। जय हिंद, जय भारत।